अजय साथ भिन्न के अंतरगत हम प्रिश्णावाली साथ वसंदों पाच तुरू कर रहे हैं पहला प्रिश्ण ये कह रहा है कि निमने भिन्नों को योग या घटाने के उचित रूप में लिखिए यानि ये भिन्नों का प्रदर्शन किया गया है जो अंकी रूप में लिखे यहां प्रदर्शन रूप में है तो आप इनको पहले आपको देखना है कि किया गया है देख देखिए उसके बाद पर इसका जवाब देजिए देखे यह इंदिया हुआ है एक डिबबा बना हुआ है एक आयत बने हैं एक दो तीन चार पांच भागों में बटा है ये कितन तो ये बन जाएगा एक बटे 5 भाव सलिट इस भिन्द को हम कैसे लिसकते हैं किसको इस उपारवाली को is this ने को कैसे लिसकते हैं इसको लिसकते हैं 2 बटे 5 और कुल सलिट कि इतने एक बटे 5 जोड़ के यह वाले बनाई गई गई है और अंकी रूप में अगर आप लिखना चाहें तो इसको बोलते हैं एक बटे 5 इसमें 2 सेलेक्ट हैं 5 में इसमें 2 बटे 5 इसमें 3 सेलेक्ट हैं 5 में तो 3 बटे 5 ऐस समझ में रहे हैं पांच कहां से आया है पांच वो हिस्से है जो कुल होते हैं कुल हिस्से होते हैं जिसे की हर में लिखा जाता है और जो सलेक्ट होते हैं वो अंस में लिखे जाते हैं जैसे यहां पर तीन सलेक्ट है पर तीन अंस में आगया है अब देखकें दो तो यहाँ पर दिखो है तो यह ओपर है और हरमिकाई पाइग है, इधर एक सबक्त है निरल सिकत है विससे इसी में छेकरी की कि तने भागा तिखते हैं इसका मतलब नीचा ही जाएगा और select कितने हैं वो इसमें सारे के सारे select हैं 5 के 5 की select हैं ठीक है ना यहां पर देखिएगे इस चकरी में 5 में से 3 select हैं इसका मतलब हो गया यह चकरी 5 थी 5 भागों की और select 3 हैं और इधा देखेंगे 5 भाग तो अभी भी दिख रहे हैं लेकिन selection इस पे 2 दिखा रहा है तो हो क्या रहा है धान से देखिए 5 भाग में से 3 भाग select हुए तो दो भाग बचे इसका मतलब यह हो गया कि इस चकरी में से इस चकरी के 2 भाग खाली कर दिये गये हैं यह जो select थे उनको हटा दिया गया है तो जो बचे हुए भाग हैं इधार तो कैसे बना पाज में पाज पूरे यह पाज बचे पाज इस पाज हिस्से में 3 सबेग तो 3 भाटे पाज इस हिस्से qualification चो आधार प्याए गया है तो जो हिस्से च्फोड़ दिये गये थे वह यहां के selection में दिखाए गएन इस यह भी और हिस्से हैं जो तो इसको हम भीन कल दखाना गहेंगे इस पर देखेंगे एक डिबबा है। इसमें च्छे बॉल रखी हुए है जिसमें से 2 सेलेक्ट हैं। इस को हम कितने लगेंगे यह डिबबे को 6 है और इसमें 2 सेलेक्ट हैं। इस दिब्ब्बे में 6 है इसमें 1, 2, 3, 4, 5, 5 सलेक्ट है और हैं कुल बाल 6 क्या हो रहा है देखके बदद की जरुत दो बाल इदर कुल पांछ बाल इदर इसका सबस्क्छा जोड़ गया है कि हो रहता है लिए जोड़ दिया गया हैं दो बते 6, तीन बते 6, जोड़के, पाँच बते 6 ने बन घाया, देख सहमच में आ रही है तीन बाड इज़र से सलेक्ट उल्षा कर स्सक्राइब को चिर्ण देख स्कार स्वृ इसका मतंब दो बते 6 मिलकर पांच बटे 6 हो गया इस तरह यह हमारा पहला बिन का पहला योग के घटाने और उचित के रूप में लिखे तो बिलकुर यह उचित के रूप में योग है और अगर लिखना इधार माने योग और घटाना लिखा है तो हम ही गदर यह घटाना हो गया और यह योग हो गया कि यह उसी क्रम ठीक है लेते हैं दूसरा कि इसी प्रिष्णा वाली का प्रिष्णमबर दो है कि हल की यह नि कुछ भिन दी गई है जैसा जो चिन ने दिया एकर धन दिया तो दान की योग कर भीजिए उगर रिड़ दिया है तो उसको घटा देना मतलब जैसा दिया है इसका ह तो शुरू करते हैं पहला है एक बटे 18 में जोड़ देना है एक बटे 18 है तो देखो जी अभी हम लोग पिछले वार पढ़ी चुके हैं देख करना क्या है एक सूचित करता है कि अच्छे ने बना लीजिए इन दोनों में रगुतम होता हूँ नीचे उठा लीजिए और क् दो बचता है इसमें से उन दोनों को जोड़ दिया जाता है तो यह कितना हो जाएगा एक लेक दो बटे 18 हो गया अब यहां से क्या करने जो कॉमन होता है इसको काट दीजिए अगर कातने का भी थोड़ा प्रेटिस कर लीजिए इंपर तो दो एक कम दो और दो नाई 18 है इसको शीछता है आप तो इस तरह यह आपका यह हो गया वाश्च पहला वाले का जवाब हुआ । इसके सबसे सरल्तम काटते हुए इसको अंत में नहीं आई है तो इसको सबसे सरल्तम भी नहीं बन जाएगी इधार देखेजिए इन दोनों में कितना है लगुक्ता माया इनका 15 क्योंकि आधार सामानी नहीं हर जो एक जैसे होते तो अंस कुछ सिधे-सिधे वो जूड़ दिय अंसर के समय में चाहिए यह ना भी लिखो तो ठीक है यह लिख दो तो अच्छा है यह सुचित जहां तक आपको हल करना वहां तक तो सुचित करता है चिन लगा दीजिए जैसे ही हल रुख जाए वो बराबर का चिन लगा लो आज तीन-ग्यारा बटे-पंद्रह दोनों मे है का मन यानि की लगुत्तम साथ अब क्या हजाएंगे यह साथ वर ये चिन लगल का है तो साथ में से पांच गया तो और यह साथ तो पहले से है कि इस जो हो गया एसमें देखिए इसमें है ये 22 दोनों का है लगुत्तम जब हर एक यसे होते हैं तो इनको के वल जोड दिया जाता है ये जोड गया है प्रेकाईस और एक 22 हो जाता है 22 बटे 22 अब इदार देखिए जो संख्या अंस और हर दोनों में एक यसी हो तो क्या हो जाता है? एक ही बार कटता है इसका मतलब यह होगा 22 एकम 22 22 एकम 22 एक बटे एक का मतलब यह हो गया कुल एक जैनि एक बटे एक नहीं लिखा जाता है इसका मतलब तो यह ही बना यह जो बना वो बना एक बटे एक और जो हम आंसर लिखेंगे से वाल लेते हैं इसी के आगे वाले पार्ट अब इसी के आगे का पार्ड ले रहे हैं यह नंबर है तो देखिए बेलकुल वही है जैसे अभी अभी किया था यह रहा हमारा पंद्र है लगुत्तम क्योंकि नीचे पंद्र है उपर है बारह में से साथ कम करना कितना आएगा साथ पांच आया और इधर आया पंद्र है तो इसको आप काम करेंगी तीम को घटा दीजिए इसको कम क पांच और पांटिया पंद्र कितने बार गया उपर बचा एक और नीचे बठा तीम तो इसकी सरलतम भिन गए 12 बठेंगे से 7 बठेंगे तो आएगा एक बठेंगे फ में ले लेते हैं यह रहा एफ पांट यह दोनों का लगुत्तम हुआ आठ यह पांच में से यह तीम और अठ की और 8 बटे आट अठा भी अर्जे से पहले किया था वैसे इसमें भी करना पड़ेगा आठ यह कामाट अठा एक बटे एक तो इसका हमान कितना हो जाएगा इसका मान हो जाएगा केवल एक इसको ले लिजिए देखिए यहां पर जह समझा रही एक मेंसे दो वर्टितीन घटाना है वह पहली बता दिए एक की जगे आपको क्या लिख लेना है तुब इसका हरती है तो इसको एक को इस रूप में बदल लेना है तो हम इसको रिपलेस करके रख लेते हैं तो एक तो नह 2% 3 तो कितना हो गया इसका लगुठत्तम आया 3 और यह कितना हो गया2 गया 1-3 यह इसका मतलब हो गया यह शुर् Oreo viene यहां चार नहीं का तो यहां पर आ गया लगुठत्तम चार अब यहां एक बटे चार फा यहां सूने बटे चार तो एक में से यह सूने को जोड़ना है किसी भी संख्या में सूने को जोड़ दो या किसी संख्या में सूने को घटा दो उस संख्या पर कोई परिवर्ता नहीं होता है अर्थात इसका मतलब हो गया यह एक में सूर ने जोड़ेंगे तो एक ही रहेगा अरफाद यह बटे चार है आई में ले लेते हैं तीन और इधार जो है बारह बटे बारह बटे पांच बारह बटे पांच एक बार फिर चेक लेते हैं अब यह काम करना है इसको जब कोई लगुत्तम में कोई अंक नहीं होता मतब जैसे कि अंस तो दिया है लेकिन उसका कम जो है ये फिंवी बनाने यह, ये संख्या में जो लगा ले ते हरमै तो वह उसा भर्ट त पढ़ता नहीं इसल्ए इसको भी इस्हा मतब्क लेकिन लुवास है जैसे इन ओम मों ने है, अब क्या किया जाता है, इधरवाली संख्या है इसको उतारग लीया जाता है, गुढे क चिन लगाते ए स्वाल एक का इस्क पांच में भाग दो. जितनी नी बाढ जाएगा बहुत, तो एक पंचे पांच, यहां बाढ रहते, उतारेंगे, अब पांच गुढे का चिन तो पंच में तीन का गणा 5 तीन है और बारह में एक का गणा 12 एकंग 12 आप दख्का दिए तो बारह में से 15 में से 12 गया 3 2019 और 12 वरच पांच Talking । प्रुशन नमबर तीन तीसरा प्रुशन ये कह रहे हैं कि सुभम ने अपने कमरे की दीवार के दो बटे तीन भाग पर पेंट किया उसकी बहर माधवी ने उसकी सहायता की और उस दीवार के एक बटे तीन भाग पर पेंट किया उन दोनों ने कुल मिला कर कितना पेंट किया तो इसका हल ऐसे करेंगे पहले जो जो दिया है बैसे सुरू कर देते हैं तो सुभम ने कितना पेंट किया सुभम ने पेंट किया ज़िए सुभम ने पेंट किया पेंट किया कितना दो बटे तीम भाब तो इसको लिख़ो दो बटे तीम ठीक हैं और माधिवी ने माधिवी ने पेंट किया कितना एक बटे तीम भाग एक बटे तीम भाग अब क्या करने दोनोंने कुल को मचा पूटा योग करना तो क्या है कुल भाग यहां पर लिएंगे कुल पेंट किया भाग कुल पेंट किया भाग तो मितलब क्या हो गया इन दोनों को जोड़ देना है कैसे करना है दो बटे तीन में एक बटे तीन को जुड़ देना है तो देखिए ये तो तीन ही है और दो धन एक कितना हो गया ये ये बन गया तीन और तीन बटे तीन का मतलब क्या होता है तीन एक कम तीन तीन एक कम तीन तो कितना जाएगा एक बटे एक और एक बटे एक को कैसे लिखते ह एक लिखते हैं और एक क्या हुआ यहार असा का मतल्म के हो ही हां Even पूरी ॥ content दीवार एक मतलब पूरी दीवार क्या लिखा है कि दीवार तो हम भी लिखा रेते हैं पूरी दीवार यहीं उसने पूरी दीवार कित करकिसान में रिक्ति स्थान को भर ये 10 में से घ्रादे आये سब्सक्राइबा की शाकुंधायन त जुरल या दिखी जो चीज चाहिए होता है उस चीज को अलग कर लो तो आपको समझ में आ जाएगा इस पार ले जाएगा इसको इस पार ले आएगा इसका मतलब ही होगे यानि कि साथ बटी दस तो वैसा ही है, तीन बटी दस को हम पक्षांतर करके लिए आये, ती रहा धनात्पतर पर रण हो गया, और इसको पीछे तरफ ले गया तो ही डिबबा भी बचा है, इसका मतलब जो इसमें से हल करके निकलेगा, वही इस डिबबे में आएगा, तो क्या है बचा 10, इसका मतलब है इस डिबबे में आएगा, ्चार बटे 10, यानि यहां पर क्या लिखेंगे हम, यह वाला भी इसा एथे यह जो पंखेंगे, इसको जब पक्ष बदलते हैं तो चिन्न बदल जाते हैं संक्रिया ध्रियर्ण की था ध्रियर्ण में बदल में देखो इसको भी ऐसे करिए इसमें ये पक्षानतर के समय डिबा लिया और उस तरफ चलेगे पहले तो क्या था 5 बटे 21 था तो वह तो लिख लिया आपने और ये वाली चन्नक्या इहरा की धन्य बन गई तो ये बन गया 3 बटे 21 अब ये डिबा तो वह सही रहेगा क्योंकि इसको तुब अभी ज्याती करना है जब तक ये सरल तम भी नना आ जाए तब तक आपको हल करते रहना है तो ये बन गया 21 ये पांच और ये धन 3 फिर ये रहा डिबा यहां पर पांच तीन आठ बटे 21 यानि कि इस डिब अभी से सरल नहीं हो सकता इसको मतलब ये यही वाला डिबे में भड़ना है आठ बटे 21 यानि आठ बटे 21 में से तीन बटे 21 घटा है पांच बटे की सर जाता ये खाली स्थान पर इससी तरह इसके सी और डी हैं वो भी कि अन्य आठ ए इसे कसी पार्ट है है कि खाली स्थान में से तीन बटे 6 गठाई एक टीन बटेश ही मिल जाए इस चलो ले चलते हैं इस पार कि यह रहा खाली स्थान और यह बराबर किस पार आजाईए यह 3 मटे 6 है और इसको इस पार लिया आएंगे तो यह रिन करखा तो इधर आके यह धंग में बना जाएगा तो यह बन गया 3 मटे 6 इसका मतलब अब इसको हल कर लिजी इसको जैसे हल करते हैं तो क्या मिलता है ये रजुता माया 6 इधर 3 और 3 जुड़ गए फिर 3 और 3 पर जुड़ दिया तो 6 बटे 6 ये डिबबा अभी भी हमारा खाली है या तो 6 बटे 6 लिख दीजिए या सरलतम भी ने लिखना है तो 6 एक कम 6, 6 एक कम 6 अर्थाद 1 बटे 1 या तो आप 6 बटे 6 लिख दीजिए या पूरा-पूरा एक लिख दीजिए क्या लिखना है या तो पूरा-पूरा एक लिखना है या 6 बटे 6 लिखना है हलाकि सरलतम भी लूप लिखा जाता है तो एक में से खट जाएगा तो वो निकल आएगा यानि खालिस्तार में हमको एक लेखना है करना क्या है इस डिब्बे को बचा लेना है और इस बारह बटे सथे साथ में इसको लगते हैं हो गया अब फिर वही प्रक्रिया यह रहा हमारा डिबा सब्सक्राइब और ये बारह में से 5 कम कर दिया तो 12 में से 5 कम करेंगे तो 7 बटे 27 शेयर था जीए लिखा जाएगा इस जिए चौथा झाल रिखा जाएगा यहां पर सूथा 7 बटे 27 था जिसमें 5 बटे 27 जोड़ने पर 12 7 वता है तो तरह दिए 4 सवाल खतम होता है लेते हैं एस पाचवा हैं लिगें तो करें संत्रों की एक टोकड़ी का पाल बटे साथ भाग मिला झाले इसको बताना है तो सिस्को इसको इसके रहा हुआ है मिला कि एक पाल बटे 7 भाग मिला पाल लिखें को निवñरी थे प्लुरी में संत्रों का भाग कितना बता है Vocês thingub माना या ऐसा टोकरी का भाग टोकरी में संत्रों का भाग पूरा-पूरा एक है ठीक है मतलब पूरा-पूरा जिसको हम टोकरी चाहिए जितने भी हमको पूरा-पूरा एक माल लेते हैं अब जावेद को संत्रों की जावेद को मिला भाग तो जावेद को मिल रहा है पॉर्टिक साथ चिक तो सेश भाग निकालना है तो सेश भाग यानि की टोकरी में बचाथ से यहां पर लिख लो तो करी में बचा तो करी में बचा तो करी में बचा से इस भाग कितना हो जाएगा इस एक वाले पूरे-पूरे हिस्से में से पांच बटे साथ दखा तो कि हमने पूरी-पूरी को एक ले रखा संत्रों को पूरा एक हिस समाना था तो इसको इसे अब चाहिए एक चीज यहां रटना है जब यह भी नहें तो इसको भी बचा बना लीजिए यह तो अब पिछले सवाल में कर चुके हैं ना अब क्याटना क्या है कुश्च नी करना ह एक और साथ का लगुता में तो साथ आता है अब हल करता है यानि एक को उतारा जाता है गुड़ें का चिन लगाया जाता है इस एक का इसमें भाग दिया जाता है फिर इस पांच को उतारते हैं साथ का इसमें भाग देते जितनी बार जाता है यहां लिग दिया जाता है इस 7 में से five गया दो बटे 7 यहनि कि six भाग बचा हमारा two by seven कितना बचा यहां तक निकालना था बात सुमझ पा रहे हैं तो यह रहा साथ बसुला 5 मिलते हैं अगले वीडियो झात झात